हमारे साथे शेयर करने वाली है और फिरस्ती मैं रिक्वेंस करूँगी मिस उच्वार सोनी जो बलस्पाना वापिस के काम करती है वो आगे आए और अपना अनुभाख शेयर करें हम सबके साथ के वेमेन इंट्राक्ट्रीस का कैसे उनकी जीवन में लाग रहे है जो अपना साथे से इसनका स्वावब दो मेरा नाम उस्या सोनी है मैं पिछले 8 साल से अप्रेटर के तौर पर काम करती हूँ मैं अपने जीवन उनकी जो बतलाव मेरे में आया है मैं उसके बारे में कुछ आपको बताने चाहती हूँ जब यह प्रोग्राम जब हमारे कमपनी में एक साल वएले जब चाहती वा तो उसमें अस्ति का नाम आया तो मैंने अपना नाम उसमें से हटा दिन मैंने वह सोचा कि इसमें जाके क्या सीखना है मैंने तो इतने बड़े-बड़े बच्चे हो गए है मैंने उसमें से अपना नाम हटा दिन मैंने जब वहां से महिला है जो सीख के आती थी और जब बात करती थी तो मुझे लगा कि नहीं मुझे भी वहां पे जाना चाहिए और कुछ सीखना चाहिए तो जब मैं वहां पे गई तो मुझे बहुत कुछ जानकारी मिला दस दूंकी जो हमको ट्रेनिंग मिली वहां को मुझे बहुत कुछ जानने को मिला जैसे कि करिवार में सब को मिलके काम करना चाहिए सब को अच्छी से बात करना चाहिए कैसे किसके साथ बात करना चाहिए यो बहुत कुछ जनकारी मुझे मिला तो मैं मुझे अस्तमा का प्रोब्लम था उस टाइम पर बहुत काफी था अब कम हुआ है तो मैंने अर्विन सर से बात किया कि सर हमारे घर पे तो कोई मिल्जूर के काम नहीं करता है उनों ने बोला क्य जो मैं बोलती हूं जो सामने बूला बोलता है वो सब गलत है तो उन्होंने बोला कि जब आप ही सही नहीं हो तो सामने वाला सही कैसे रहिए जब आप अपने बदलाव लाओगी तो आपका गर्पे सब लोग आपको हेल्प करेंगे आप अच्छे से बात कीजिए कि मुझे बीमारी है तो मैं जब आपको हेल्प कर सकती हूं तो आप मुझे की नहीं हेल्प कर सकते हैं बाद में वही बात में जाके अपने घर पे बताती थी और अपने गुस्षे पे कंट्रोला है वो गुस्षे के वज़ए से हमारी जो फेक्टरी या बैसवडा गार्में उसमें मुझे बहुत दिक्कत होती थी मैं किसी का बाती नहीं सुनती थी जो मैं बोलती हूं वही सही है और जो सामने वाला बोलता है वो गलत है उसके वज़े से मुझे बहुत दिक्कत होती और बाद में मुझे पस्तावा भी होता था वो बात जाकर मैं अपने घर पे बताया जो उसके बाद मुझे 25 दिन का मुखा वाकबस ट्रेनिंग का मिला, तो मुझे बहुत खुशी हुआ कि 10 दिन के ट्रेनिंग में मुझे इतना सब कुछ सीखने को मिला है, बतलाव मेरे गर में आया है तो मुझे और कुछ सीखने को मिलागा, उसी दोरान मेरे लड़के का पढ़ा दो हमारी अर्पीता मेडम है उन्होंने कुछ है मेडम क्या हुआ तो मैंने सब बात उनको बताया कि नई मेडम आपको अपने लड़के को भीजना चाहिए उसको आगे बढ़ने का मुंका दीजिए आप उसको आगे नई बढ़ने की देंगे तो वो उसका भवीश्या खराब कर रहे हैं और उसके साथ साथ आप अपना भी फविस्या कर रहे हैं तो बाद में मैंने वो सब बाते सुनके और समझ के मैंने फिर अपने घर पे जाके बात किया आज मेरा रड़का डूबई में है और अच्छी पूस्पर है तो मैं अपनी कंपनी का बंसवरा गार्मेट का थैंक यू बोलना चाहती हूं और अपिताा मेरां का लियूकर का अंपना सबकता ठैंक बोलना चाहती हूं और एक बात मैँ और बोलना चाहती हूं कि onsten साल पहले मुझे ये ट्रेनिंग मिली होती तो मैं अपने रणकी का 18 साल पहले उसकी उमर में साथी नहीं करती आज उसका भविश्य खराब नहीं मैंने उसको पहले को खरड़े होने का मुखा नहीं दिया उसका जो लाइब था जिनकी जो बर्बाद हुआ है उसको पढ़ने नहीं दिया उसकी जुम्हेदार में हो तो कास मुझे ये ट्रेनिंग पहले मिली उसका लाइब खराब नहीं होता तो आज मैं सब को थैंकी अपनी कंपणी का तो बहुत थैंकी बोला चाती हूँ जो मैं काम नहीं करती हूँ तो मुझे मेरे बच्चे का और मेरे पती जो बदलाव आया है मेरे घर में कमपणी में मैं पीस रेट पे काम नहीं करती थी फिक्स में काम करती थी आज मेरे बदलाव के चलते जब मेंने फिक्स पर काम करती है, तो वह बहुत कुस हो inserting कि इतने सालों से जो think काम करती है कि वाद पी-स्रेट में काम करने के लिए तैयार होगा यो बहुत कुछ है और जब हमारे फ्लॉर पर जब सुव आते हैं और बैस्ट बदलाव से मेरे शुबाव के वज़े से आज सुबर जब वो आते हैं, कभी भी आते हैं, तो मुझे बोलते हैं, उसा पेंग सोनी, केम छो, इतने बड़े सहर हो के मुझे पुछते हैं, मेरे बच्चे के बारा कुछते हैं, या ये ट्रेणिंग के वज़े से, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो मैं सबको स्थानी अपनी लड़की का जिंदीं गर्वान लाकर। थेंक्य।